हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइज़, आज की जो रीडिंग है वो हम करने वाले हैं कि क्या आपके पर्सन आपको मिस कर रहे हैं, ठीक है। इस टॉपिक पे हम लोग आज की ये रीडिंग कर रहे हैं। ओके, I hope reading आप सबके साथ रेजोनेट करे और अच्छी भी लगे। बहुत सारे लोग अभी नो कांटेक्ट में हैं, ठीक है, और कुछ लोग दो दिन से हैं, कुछ लोग चार दिन से हैं, कुछ लोग दो महीने से हैं, कुछ चार महीने से, और कुछ लोग वर्षों से इंतज़ार कर रहे हैं अपने पर्सन का। तो यही हम आज की इस रीडिंग में देखेंगे कि KYA WO Aapko Miss Kar Rahe Hain या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो मेन टॉपिक आप लोग हमारा समझ गए कि क्या है main topic. So I hope जो है ना आपको टॉपिक भी समझ में आ गया होगा और ये रीडिंग भी आपको समझ में आएगी जब ये टॉपिक समझ में आ जाएगा तो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप सबसे कुछ कहना चाहूँगी। मैं आप सबसे कहना चाहती हूँ कि आप लोग चैनल को देखते हो, मेरे इस चैनल को भी और उस चैनल को भी, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। सिर्फ रीडिंग तो देखते हो, रीडिंग देखते हो उसमें कोई ये नहीं है, लेकिन हाँ चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो। तो प्लीज़ मैं आप सबसे कहना चाहूँगी कि आप लोग आ, हम लोगों का जो है मोटिवेशन आप लोग का सब्सक्रिप्शन है, आप लोग सब्सक्राइब करते हो चैनल को और वीडियो को लाइक भी, और आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करते रहो। कि हम लोगों का तो बस यही है ना, आप लोग आ, मतलब कि <laughs> चैनल ठीक है देखते हो, रीडिंग भी देखते हो, अच्छी भी लगती है, कमेंट भी करते हो, तो चैनल को सब्सक्राइब भी तो करो, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो कोई घाटा नहीं लगेगा। <laughs> नोटिफिकेशन बेल आइकन ज़रूर ऑन करो ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम पे मिल जाया करे। और आप, मैं जब भी लाइव रीडिंग किया करूँ, ठीक है, जब भी लाइव रीडिंग किया करूँ आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिल जाया करे और आप उसी समय मुझे लाइव ज्वाइन कर सको, ठीक है। तो मैं चाहूँगी कि आप लोग प्लीज़ मुझे आ, मेरे चैनल को सपोर्ट करो और हमेशा अपना जो है ना आशीर्वाद <laughs> हमारे ऊपर बनाए रखो, ठीक है। तो चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं। मुझे इतना ही कहना था क्योंकि मैं बहुत टाइम से देख रही हूँ इधर आ, कि लगभग जो है ना जिन्होंने सब्सक्राइब किया है ठीक है वो देखते हैं, जिन्होंने नहीं सब्सक्राइब किया है उनकी संख्या ज़्यादा है चैनल पे, और जिन्होंने सब्सक्राइब किया है उनकी संख्या कम है, ठीक है। तो मैं, मेरे कहने का मतलब यही था कि आप लोग सब्सक्राइब कर लो, आप लोग वीडियो देखते हो अच्छी बात है, लेकिन सब्सक्राइब भी कर लो ताकि मेरे आने वाली वीडियोस और भी आपको देखने को मिले, आप लोग टाइम पे इंजॉय कर पाओगे, टाइम पे रीडिंग आपको मिलेगी, है ना। तो इसमें कोई घाटा नहीं है, आपको फ़ायदा ही होगा। <laughs> चलो प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। जो भी व्यूअर हैं Please guide me, please जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनके पार्टनर के साथ उनकी स्थिति देख लो। यहाँ क्या कार्ड्स आए हैं मेरे पास, थ्री ऑफ सॉर्ड्स, हम्म, बहुत सारे कार्ड्स थे ना। Please universe guide me, please universe guide me, okay, please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनके पास पर्सन और इनकी स्थिति क्या है, please universe guide me, please please guide me, please universe guide me, please universe guide me, please guide me, please guide me, please please guide me, please universe guide me. और जनरल रीडिंग है हमेशा की तरह, ठीक है, वैसे ही लेना है आपको। Please please guide me. Eight of wands, okay, eight of wands का कार्ड है और कार्ड देखते हैं। King of pentacles, okay, please universe guide me, please guide me, please universe guide me. Three of wands, okay, please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनकी करंट सिचुएशन क्या है अभी अपने पार्टनर के लिए, please universe guide me, please guide me. Three of pentacles, hmm, please guide me, please universe guide me, please guide me. The hermit, hmm, चलो और देखते हैं। Please universe guide me, please guide me. Wheel of fortune का कार्ड है, ओके। सो और कार्ड मैं नहीं निकालूंगी, ठीक है, इतने ही कार्ड्स रहने देते हैं, सिचुएशन को देखने के लिए काफ़ी हैं। यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, bottom of the deck, okay. So cards मुझे बता रहे हैं, bottom of the deck card भी मुझे बता रहा है आपके पर्सन की सिचुएशन और आपकी सिचुएशन को हम देख रहे हैं, तो आपकी सिचुएशन की बात करते हैं, ठीक है। तो देखो गाइज, यहाँ पे जो है ना मुझे दिख रहा है कि आप अपनी लाइफ में जो है ना अभी आ, कहते हैं ना कि बहुत सिचुएशन कुछ ऐसी सामने आई है आपके सामने, या कहे तो कुछ ऐसी चीज़ें सामने आई हैं जिसको सुन के, जिसको देख के आप काफ़ी निराश हो गए हो, अपनी ज़िंदगी में हताश हो गए हो, ठीक है। आप अपनी लाइफ में जो है ना मुझे खुश नहीं दिख रहे हो, बहुत ही परेशान, बहुत ही कहते हैं ना कि ज़िंदगी से खुशियाँ चली गई हैं, ऐसा महसूस हो रहा है आपको, ऐसा लग रहा है आपको, ठीक है। और यहाँ पे मैं देखूँ तो आपको ऐसा लग रहा है कि ज़िंदगी में अंधेरा ही छा गया है, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, निराश हो एकदम से अपनी ज़िंदगी से। आपकी ज़िंदगी में ऐसा लग रहा है कि आप कुछ है नहीं, ठीक है, आपको लग रहा है कि कुछ है ही नहीं, लेकिन है सब कुछ, आपको दिख नहीं रहा है, ठीक है, आपको दिख नहीं रहा है। देख लो यहाँ पे the hermit mode, एकदम से अंधेरा सा छाया हुआ है, चेहरा लटका हुआ है, मतलब उदास है, ठीक है।
यहाँ पे मुझे यही दिख रही है कि बहुत बहुत गुस्सा भी आ रहा होगा आपको आजकल, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा गुस्सा, कमियां नज़र आ रही हैं आपको अपने अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही कार्ड बता रहे हैं कि अभी आपकी सिचुएशन कुछ ऐसी है और थर्ड पार्टी की वजह से भी आप परेशान हो अपनी लाइफ में। आपके पर्सन आप थर्ड पार्टी के साथ इन्वॉल्व हैं, उनका रिलेशन थर्ड पार्टी के साथ है और थर्ड पार्टी के बारे में अगर रिलेशनशिप में पता चलता है तो सही में दिल टूट जाता है, दिल चकनाचूर हो जाता है, तकलीफ़ होती है, बहुत तकलीफ़ होती है। उसी तकलीफ़ से आप गुज़र रहे हो, वही थर्ड पार्टी के बारे में आपको पता चला चीज़ें और इतने निराश हो गए हो आप, ठीक है। थर्ड पार्टी के साथ आपके पर्सन इन्वॉल्व हैं, उनके साथ हो सकता है कि ये थर्ड पार्टी आपके, देखो आप दोनों या तो एक साथ ऑफिस में काम करते होगे, स्टडी करते होगे, एक ही कोचिंग इंस्टीट्यूट में जो है ना स्टडी भी करते होगे। कुछ लोग, कुछ लोगों का मुझे दिख रहा है कि ऑफिस में वर्किंग होगे और उसी वर्किंग प्लेस पे थर्ड पार्टी भी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये है और यहाँ पे ये भी कार्ड बता रहे हैं कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो सकता है कुछ लोगों का, ठीक है। तो थर्ड पार्टी के बारे में पता चला है, थर्ड पार्टी की वजह से दिल टूटा, यहाँ पे तकलीफ़ तो बहुत हुई है, बहुत तकलीफ़ हुई है। जाहिर सी बात है ज़िंदगी में अगर तीसरा पर्सन आ जाए और और आपके उस पर्सन के साथ जो आपका लव वन है उसके साथ आ जाए तब तो है ना, तो इसीलिए आप जो है ना बहुत ज़्यादा परेशान हो। और किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी मुझे बता रहा है कि आप बहुत लविंग हो, बहुत केयरिंग हो। आपके पर्सन के साथ जो है ना ये थर्ड पार्टी के साथ इन्वॉल्वमेंट है आपके पर्सन की, लेकिन फिर भी आप वेट कर रहे हो इस पर्सन से का, ठीक है। आप वेट कर रहे हो उनसे बात करने का, आप वेट कर रहे हो कि हाँ ये पर्सन कब थर्ड पार्टी को छोड़कर मेरे पास वापस आ जाए, आप इनका ही वेट कर रहे हो, आपको यही पर्सन चाहिए। आप जो है ना इनसे बातें करना चाहते हो, आप चाहते हो कि रीयूनियन हो जाए। आप देखो ये इस टाइम में हो, आप सफ़र कर रहे हो, ठीक है। आपको हो सकता है कि आपकी तबीयत भी ख़राब होगी, ठीक है, और आप यहाँ पे वेट कर रहे हो कि ये जो समय का पहिया है ना ये घूमेगा। सो आप वेट कर रहे हो समय के पहिए का घूमने का, ठीक है। आपको लगता है, आपको यकीन है कि यूनिवर्स एक ना एक दिन हम दोनों को ज़रूर मिलाएगी, ठीक है। आप वेट कर रहे हो अपने पार्टनर का, ठीक है। तो चलो अब हम देखते हैं कि क्या वो आपको याद कर रहे हैं, मिस कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। सो चलो प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी, जो भी व्यूअर देख रहे हैं क्या उनके पार्टनर उनको याद कर रहे हैं। Please universe guide me, please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं क्या उनके पार्टनर उनको मिस कर रहे हैं। Please universe guide me, please guide me.
सो ज़्यादा कार्ड्स हैं। Please universe guide me, please universe guide me, please guide me, please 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 guide me, please universe guide me, please universe please guide me, please universe guide me, please please guide me. Okay, ace of cups का कार्ड है। ओके, और कार्ड देखते हैं। Please universe guide me, please guide me. Five of wands का कार्ड है। Okay, five of wands, please universe guide me, please please guide me. यहाँ पे the chariot का कार्ड है। ओके, और कार्ड देखते हैं। Please universe guide me, please please guide me. Okay, three of pentacles, इसमें भी third party involvement. Okay, the magician, please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं, क्या उनके पार्टनर उनको मिस कर रहे हैं? Please guide me. Okay, hmm, so इस कार्ड के ऊपर मैं रखती हूँ क्योंकि और भी हमें कार्ड्स निकालने हैं ना, है ना। ओके, तो मैं आपको साइन बता देती हूँ। साइन जो है मेरे पास यहाँ पे ए एरीज लियो सैज है, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन है और जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस है, ठीक है। यहाँ पे कप भी है, यानी कि कैंसर स्कॉर्पियो पाइसेस भी है हमारे पास, ठीक है ना। ओके, चलो और कार्ड्स देखते हैं। Three of wands, three of wands, three of pentacles, three of wands, oh my god. चलो देखते हैं। Please universe guide me, please guide me. Okay, the world, please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं, क्या उनके पर्सन उनको याद कर रहे हैं? Please guide me, please guide me. Four of pentacles, okay, please please guide me, please guide me. Five of swords, okay, king of wands, please please guide me, please guide me. Ace of pentacles, hmm, यहाँ सेवन ऑफ वैंड्स का कार्ड है। मैंने आपको साइन बता दिए हैं, चारों ही एलिमेंट्स हैं तो सारे ही साइन अवेलेबल हैं हमारे पास। ओके, तो यहाँ कार्ड्स मुझे बता रहे हैं, ठीक है, यहाँ कार्ड्स बता रहे हैं कि देखो आ, यहाँ थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है, ठीक है, थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट तो है ही, मुझे कार्ड्स तो बता ही रहे हैं आपको, मैंने बताया ही कि थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है इस रीडिंग में, ठीक है। और थर्ड पार्टी की वजह से ही सारा दही हुआ है आप दोनों का रिलेशनशिप, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये भी है, आपके पर्सन आपको मिस कर रहे हैं कि नहीं। तो देखो यहाँ पे मिस करने की बात ये है कि ये पर्सन तो खुद में ही उलझे हुए हैं, यानी कि खुद के ही हालातों में, खुद की फैमिली के साथ या कहें तो थर्ड पार्टी के साथ इनके बड़े ही घमासान युद्ध हो रहे हैं। यानी कि थर्ड पार्टी जो भी है, ठीक है, थर्ड पार्टी जो भी है, इनकी फैमिली है या फिर इनके फ्रेंड्स हैं या फिर कोई अदर पर्सन ही है, लेकिन थर्ड पार्टी के साथ इनका युद्ध चल रहा है, मतलब कि लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, ठीक है। तो ये पर्सन परेशान है, ये पर्सन परेशान हो गए हैं, ये रोज़ रोज़ की लड़ाई झगड़े, रोज़ रोज़ की किच किच है ना। तो यहाँ पे ये पर्सन क्या कर रहा है, इनका मन ऊब गया है, ये पर्सन का मन ऊब गया है। ये पर्सन जान चुके हैं थर्ड पार्टी जो आई है। आप लोग ये मत सोचना कि मैं अपने टॉपिक से दूसरे टॉपिक पे जा रही हूँ, नहीं, मैं आ रही हूँ, टॉपिक पे आ रही हूँ, ठीक है। तो आपके पर्सन जो है ना यहाँ पे एकदम से उनका मन खींच गया है और वो थर्ड पार्टी के बारे में यही सोच रहे हैं कि ये सिर्फ मतलब ही है, ये मतलब ही है, ये अपने मतलब के लिए है मेरे साथ, सिर्फ अपना मतलब पूरा करना चाहता है या मतलब पूरा करना चाहती है मेरे साथ। ये सीरियस नहीं है, ये पर्सन बिल्कुल भी सीरियस नहीं है, ठीक है। और ये सिर्फ मुझे, सिर्फ ये अपने मतलब को पूरा करना चाहता है या चाहती है, जिसकी वजह से मेरे साथ है। और यही सोच के इनके माइंड में बहुत सारे जो है ना यहाँ पे एकदम से बवाल मचा हुआ है इनकी ज़िंदगी में। देख रहे हो फाइव ऑफ वैंड्स, लड़ाई झगड़े है ना, यहाँ पे देख रहे हो फाइव ऑफ सॉर्ड्स, लड़ाई झगड़े, मिसअंडरस्टैंडिंग, ठीक है। यहाँ पे हमेशा ही एक दूसरे को लेके इनसिक्योर फील होना, यानी कि आपके पार्टनर भी इनसिक्योर फील करते हैं और थर्ड पार्टी भी इनसिक्योर फील करती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये है। और चलो अब बात करते हैं कि आपके पर्सन आपको मिस कर रहे हैं कि नहीं। जब इनकी ये सिचुएशन है तो ये क्या करेंगे, अपने पहले पर्सन को याद करेंगे ना, तो वही कर रहे हैं आपके पर्सन, अपने आपके पर्सन जो है ना मिस कर रहे हैं आपको। कैसे, देखो यहाँ पे king of wands, king of wands का कार्ड है, ace of pentacles, ace of cups, miss कर रहे हैं आपको, आपके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं ये पर्सन, मिस कर रहे हैं, ठीक है। और ये चाहते हैं कि मैं अपनी गलती को एक्सेप्ट करूं, मैंने जो ये आ, गलत किया है, यानी कि कहे तो बेवकूफ़, बेवकूफ़ बने हैं आपके पार्टनर। बेवकूफ़ी जो इन्होंने की है ना, जो ये बचकानी सी हरकत की है, इसके लिए आपके पार्टनर जो हैं ये आपसे जो है ना माफ़ी मांगना चाहते हैं। ये पर्सन चाहते हैं न्यू बिगनिंग करना, ये पर्सन चाहते हैं अपनी लाइफ में फिर से आपके साथ आगे बढ़ना, यानी कि आपके साथ आपके सामने प्रपोजल रखना, ठीक है। ये चाहते हैं न्यू बिगनिंग। यहाँ पे आपको वही प्यार, वही रिस्पेक्ट जो आप डिज़र्व करते हो, आपको पहले इस पर्सन ने दिया है, बट थर्ड पार्टी के आने के कारण से यहाँ पे रिलेशनशिप ब्रेक, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये पर्सन चाहते हैं कि मैं फिर से उसी रिलेशनशिप में जाऊँ, क्योंकि मुझे तो इस रिलेशनशिप में खुशी मिल ही नहीं रही है। जहाँ जिस रिलेशनशिप में खुशी नहीं मिलेगी वहाँ रहना रहना चाहेगा क्या कोई पर्सन? नहीं रहना चाहेगा ना। वो वहाँ रहना चाहेगा जो पर्सन उसको समझे, उसको उसके साथ बहुत अच्छे से डील करे, ठीक है। तो ये यहाँ पे जो है ना थर्ड पार्टी के साथ जो है ना इनका अच्छा से बन नहीं रहा है, ठीक है। देखो अगर ये ऑफिस में है इनके थर्ड पार्टी, तो यहाँ तो मुझे दिख रहा है कि थर्ड पार्टी को लेकर के काफ़ी टेंशन, काफ़ी परेशानी यहाँ पे झेल रहे हैं आपके पर्सन। और बड़ी चीज़ों को जो है ना यहाँ पे आ, वो कहते हैं ना कि कहते हैं कि आ, कहते हैं ना क्या बोलते हैं उसको, हथौड़ा मारना, है ना। हथौड़ा इन्होंने पैर पे अपने मार लिया है और दर्द भी ये खुद ही सह रहे हैं। बेवकूफ़ी की है इन्होंने आपके साथ रिलेशन तोड़ के, आपको धोखा दे के, आपको तकलीफ़ दे के। आप भी खुश नहीं हो, ये पर्सन अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में परेशान चल रहे हैं। ये चाहते हैं आपके साथ अब शादी, आपके साथ शादी अब अगर आपकी हो भी गई है, यानी कि आपके पार्टनर की किसी और के साथ शादी हो भी गई है, तो ये पर्सन चाहते हैं फिर से शादी करना आपके साथ, ओके। तो यहाँ पे ये पर्सन ऐसा चाहते हैं, ये चाहते हैं, ये तो पहले सोच रहे हैं कि एक्शन ले, ठीक है, एक्शन ले। देखो यहाँ पे एक्शन का कार्ड है ना, चैरियट का कार्ड है। ये चाहते हैं कि हाँ मैं अब एक्शन लूँगा, अब एक्शन लूँगा, अब एक्शन लूँगा। क्या कर रहे हैं ये, राइट टाइम का वेट कर रहे हैं, राइट टाइम का वेट कर रहे हैं। वेट करो, वेट करो, वेट करो। यहाँ पे इनको लग रहा है कि अभी राइट टाइम नहीं आया है, अगर मैं अब उसके पास भी जाऊंगा ना तो वो भी मुझे मार के भगाएगी <laughs> वो भी मुझे मारेगी, वो भी मुझे ऐसे बोलेगी या बोलेगा, वो भी मुझे एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो इनके माइंड में ये भी आ, है और मिस कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैनिफेस्टेशन भी कर रहे हैं ये पर्सन, आपसे मिलने के लिए मैनिफेस्टेशन भी कर रहे हैं और आप भी मैनिफेस्टेशन कर रहे हो इस पर्सन से मिलने के लिए, ठीक है। इस पर्सन से मिलने के लिए, इस पर्सन से रिलेशनशिप को सही करने के लिए आप भी, आपसे जो हो सकता था वो वो आपने किया, ठीक है।
और वही मुझे ये पर्सन भी मुझे दिख रहे हैं कि ये पर्सन जो है यहाँ पे आ, दिख रहे हैं बहुत ही जो है ना इनकी, इनका जो है ना ये सोच रहे हैं कि मैं पहले दिमाग लगाता हूँ या लगाती हूँ, उसके बाद मैं इस, इनकी लाइफ में जो है ना एंटर करूँगा या करूँगी, क्योंकि बिना दिमाग लगाए यहाँ पे रिलेशनशिप सही नहीं होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे मैनिफेस्टेशन भी चल रही है, ठीक है। यहाँ पे आपके पार्टनर आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपसे मिलने के लिए, ये एक्शन यानी कि साथ में आने के लिए, आप दोनों के रीयूनियन होने के लिए, ठीक है। ये पर्सन यहाँ मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं, ओके। ये पर्सन यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ ये मेहनत, ठीक है, ये मेहनत कर रहे हैं। ये पर्सन अपने रिलेशनशिप को सही करने के लिए ये मेहनत करने के बारे में सोच रहे हैं कि इनको, इनका रिलेशनशिप बस कैसे भी सही हो जाए, ठीक है। इनका पार्टनर जो है ना कैसे भी आ जाए इनके पास। देख रहे हो यहाँ पे सिक्स ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी है, यानी कि ये पर्सन जो है यहाँ पे ये चाहते हैं कि आपका और इनका जो है ना रियूनियन हो और आप दोनों फिर से साथ में आओ। ये आपको मिस कर रहे हैं और इसलिए ये पर्सन वापस आना चाहते हैं आपकी लाइफ में। जो पर्सन आपको मिस ही नहीं करेगा वो क्या आएगा आपकी लाइफ में, है ना। तो ये पर्सन यहाँ पे जो है मुझे दिख रहा है कि हाँ ये आ, वापस आने वाले हैं, ये आपको मैसेज करने वाले हैं, कॉल करने वाले हैं, ठीक है। बहुत ही जल्द कॉल करने वाले हैं, मैसेज करने वाले हैं, क्योंकि ये पर्सन आपके ऊपर नज़र भी बनाए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन आपको मिस कर रहे हैं बहुत। बेपनाह प्यार है आजा, है ना, तेरा इंतज़ार है आजा, प्यार है आजा। हम्म, विजडम। तो यहाँ पे आपके पर्सन जो है ना पहले सोच रहे हैं कि पहले जो है ना पहले अच्छे से आ, मुझे लगता है कि ये पर्सन जो है आ, इनका करियर जो है काफ़ी अच्छे सक्सेसफुल पर्सन हैं और यहाँ पे आ, ये दिख रहे हैं कि इनके पास बहुत सारे एक्सपीरियंस भी हैं, काफ़ी स्टडी इन्होंने की है, इनका high education, high educated person दिख रहे हैं मुझे। आप या फिर आपके पार्टनर, दोनों में से कोई तो है जिसके पास हाई एजुकेटेड, जो हाई एजुकेटेड पर्सन है, ठीक है। और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि एडवोकेट भी हो सकते हैं आपके पर्सन, ठीक है। पावर, हम्म, तो आप या फिर आपके पार्टनर की ये एनर्जी है पावर। एक जैसे होता है ना, शेर किसी से नहीं डरता, ठीक है, एक शेर किसी से नहीं डरता, वैसे ही है आपके पार्टनर की या फिर आपकी एनर्जी, ठीक है। आप ऐसे बैठे हो कि आ जाओ, आ जाओ तुम, मैं डरने वाला नहीं हूँ या डरने वाली नहीं हूँ, तुमने जो किया ना मैं उसकी सज़ा आपको दूंगी, ठीक है। तो मुझे जहाँ तक कार्ड बता रहे हैं कि आप जो आपकी जो है ना एनर्जी कुछ ऐसी ही है, एकदम शेरों वाली, तेज है ना, हाई एनर्जी हो गई है आपकी या फिर आपके पार्टनर की, ठीक है ना। तो यहाँ पे मुझे कुछ यही दिख रहा है।
गुस्से वाले तो हैं आपके पर्सन भी। हम्म, तो यहाँ पे ये पर्सन जो है ना बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं आपके बारे में, मैनिफेस्टेशन भी कर रहे हैं, बहुत ओवर थिंकिंग की जा रही है यहाँ पे। आपके पर्सन आपके बारे में लगातार सोच रहे हैं, अपने आप को हील करने की भी कोशिश कर रहे हैं इस रिलेशनशिप से, ठीक है। क्योंकि ये जिस अभी रिलेशनशिप में हैं उनके साथ तो उनका बन नहीं रहा है, खुश नहीं है वो, है ना। ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है आपके पर्सन और आपका जो है ना यहाँ रियूनियन होने वाला है। यहाँ कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके पर्सन का जो है ना यहाँ, अ, मुझे दिख रहा है कि ये जल्द ही आपके पर्सन आपको कॉल या मैसेज करने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे टाइम चेंज होने वाला है, टाइम बदलने वाला है आपका और आपके पार्टनर जो है ना, आप दोनों ही एक साथ मुझे लग रहा है कि जल्द ही आओगे। चलो इस कार्ड से भी देखते हैं। कीप एंड ओपन माइंड, आप अपना दिल और दिमाग जो है ना एकदम से ओपन रखो, ठीक है, एकदम से ओपन रखो। आ, देखो आप जो है ना, आ, आप, आ, जिनके बारे में, आ, जिनको सोच करके भी ये रीडिंग देख रहे हो, ठीक है, आपके हस्बैंड है, बी एफ है, जी एफ है, जो भी है, आपकी सोच से या फिर कहें तो आपके एक्सपेक्टेशन से जो है ना वो पर्सन बहुत बहुत अलग है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा अलग है, तो उसको समझना बहुत ज़रूरी है। मुझे जो कार्ड्स बता रहे हैं वो मैं आपको बता रही हूँ, आगे आपकी मर्ज़ी। और, और देखते हैं फ्री योर सेल्फ। सो मुझे लगता है कि ये आपके लिए मैसेज है कि अपने आप को जो है ना, कंट्रोल करना छोड़ दो, ठीक है, अपने आप को बांध के रखना छोड़ दो, अपने आप को खुला छोड़ो, ठीक है, अपनी भावनाओं को, अपने सिचुएशन को, ठीक है, मुश्किल सबके लिए होता है पर उतना भी नहीं कि बांध के रखा जाए, है ना। Is it, it is safe for you to love. तो यहाँ पे जो है ना अभी जो है ना यहाँ पे ये कार्ड आया है कि आपकी, अ, जो है आपकी एक्सपेक्टेशन से अलग है बिल्कुल ये पर्सन। वैसे ही यहाँ पे कार्ड बता, बता रहा है ये कार्ड भी कि आपका जो है ना अब अपना दिल खुला रखो, ठीक है, क्योंकि अब जो है ना आपके, आपके पास जो है ना हाई एनर्जी आने वाली है, हाई एनर्जी, ठीक है, हाई, अ, हाईएस्ट एनर्जी, अ, आएगी, ठीक है, आपके पास। यानी कि अब आपके पर्सन भी मुझे लगता है कि आपके पास वापस आएंगे और आपकी एंजल्स आपको प्रोटेक्ट भी करेंगी, ठीक है। तो आप दोनों का यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि हाँ बहुत ही जल्द जो है ना यहाँ पे रीयूनियन होने के चांसेस बन रहे हैं, ठीक है। सो, अ, यहाँ पे आपके पर्सन आपको मिस भी कर रहे हैं और आपका यहाँ पे रीयूनियन भी होगा। आप लोग पूछोगे कि रीयूनियन कब होगा, कब होगा <laughs> तो three days, three weeks, three month में आप दोनों का रीयूनियन हो सकता है। सो, यही है। सो, ये रही आपकी reading. So thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जिनको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग लेनी है व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पे आ रहा है, आपको उसी व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करना है। So thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। बाय।